नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि बढ़िया होंगे। मैंने अपनी वॉइस यहाँ पर म्यूट कर दी है क्योंकि पीछे में नॉइस बहुत ज़्यादा था तो आपको मेरी आवाज़ क्लियर नहीं आती, इसलिए मैं ऊपर से वॉइस ओवर कर रही हूँ। बाय द वे, ये जो वीडियो है ये था 20 जनवरी का और दो से तीन दिन लेट हो गई हूँ मैं, उसके पीछे कारण था मेरी तबीयत, तो अभी थोड़ा ठीक हूँ पहले से। Thank you so much for your wishes. बहुत ही अच्छे अच्छे कमेंट्स आप लोगों ने भेजे, गेट वेल सून नेहा, जल्दी ठीक हो जाओ, अपना ख्याल रखो and all. By the way, 20 जनवरी को मेरी एनिवर्सरी थी और इस बार पहली बार ऐसा हुआ कि मुझे फेसबुक से तो हज़ारों कमेंट्स आए, लेकिन मेरे घर में आ, मेरे ससुराल की तरफ से मुझे किसी ने भी विश नहीं किया। अब कारण क्या है भगवान जाने। जब मैं छुट्टी से आती हूँ तो हमेशा ऐसा ही होता है कि मेरे सामने कुछ नहीं होता, लेकिन मेरे पीछे से बहुत कहानियाँ बनती हैं और उन कहानियों का विलेन जो है वो मैं ही बन जाती हूँ। हालांकि मैं कभी कुछ करती नहीं हूँ। मेरे ससुराल की कहानी जो है मैं किसी दिन विस्तार से आपको बता दूँगी। हालांकि अभी हम देखते हैं, थोड़ा सा दुख तो खैर होता ही है कि जब अपने घर वाले आपको विश ना करे, एक ऐसा दिन जिसके लिए आप साल भर से इंतज़ार करें और फिर आपको अवॉइड कर दिया जाए तो ख़राब लगता है, है ना, फील होता है। पर कोई बात नहीं, चलेगा। ये चीज़ें ना स्ट्रॉन्ग बनाती है, इन चीज़ों से हम मजबूत बनते हैं। कोई बात नहीं, इन चीज़ों से हमें ये पता चलता है कि सामने वाला कैसा है। बाय द वे, मेरे कुछ रिश्ते ऐसे जुड़े हैं फेसबुक से जिन्हें मैं जीवन भर अपने साथ लेके चलूँगी। तो ये जो केक है, वैभव ने पहले इसके बारे में बता दिया था। ये Meetu Mohan, she is from Gurgaon, she is like my sister. ये देखिए उनका लेटर भी आया है मेरे पास। उन्होंने ये बहुत प्यारा, बहुत टेस्टी केक हमारे लिए भेजा था एंड इट वाज सरप्राइज़. हमें बिल्कुल भी नहीं पता था। हालांकि वो मेरे से फ़ोन पे एड्रेस मांग रही थी, बट मैंने डिले कर दिया था कि हाँ मैं बाद में शेयर कर दूँगी। तो एक केक उन्होंने भेजा था और उन्होंने हमारा दिन इतना शुभ बनाया, हमारा दिन इतना स्पेशल बनाया। Thank you so much Meetu for your love. और इनका भी यूट्यूब चैनल है, आप इनके चैनल को सब्सक्राइब करके इन्हें भी सपोर्ट कर सकते हैं। बाय द वे, 20 जनवरी का ही ये वीडियो है। तकरीबन साढ़े नौ बज रहे थे रात के। मैंने ये गाजर जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ना, ये मैं दिल्ली से लेकर आई थी। हस्बैंड ने बोला कि चलो मैं इन्हें छील देता हूँ, घिस देता हूँ। जब भी हमारे घरों में हलवा वगैरह बनता है, ये जो गाजर घिसने का काम होता है ये घर के जेंट्स ही करते हैं। स्पेशली मेरे घर में, मेरे ससुराल में मैंने यही देखा है। मेरे घर में मैं ही कर लेती हूँ, बट चूँकि इस बार मेरी तबीयत ठीक नहीं थी तो हस्बैंड ने कहा चलो मैं कर देता हूँ। और वैसे भी गाजर की क्वांटिटी बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं थी, डेढ़ किलो ही मैं लेकर आई थी। आ, मुझे लग रहा था कि विशाखापट्टनम में गाजर तो मिलेगी, पर वो टेक्सचर नहीं आता, वो स्वाद नहीं आता जो दिल्ली साइड की गाजर में आता है। काफ़ी मोटी मोटी जूसी गाजर होती है। यहाँ की गाजर ना थोड़ी आते आते ड्राई हो जाती है और पतली होती है विशाखापट्टनम में जो मिलता है।
तो फिर मैंने हस्बैंड को बोला कि इनको ज़्यादा दिन अगर रखेंगे ना तो ये बिल्कुल मर जाएगी, सड़ जाएगी गाजर। तो इतनी दूर से लाए हैं तो बेटर है हलवा बना ले। हालाँकि हर साल सर्दियों में चार से पाँच बार मेरे यहाँ हलवा बन जाता है, लेकिन इस बार एक बार ही पता नहीं कैसे बना। तो हलवा बनाने के लिए सारी गाजर को सबसे पहले हम छील लेंगे, धो लेंगे अच्छे से, फिर घिसेंगे। उसके बाद मैं कुकर में ही हमेशा हलवा बनाना पसंद करती हूँ। मैंने कुकर में डाला है तीन से चार टेबल स्पून शुद्ध घी और ये डेढ़ किलो गाजर जो मैंने घिसी थी, घिस घिसा के तो एक किलो ही बच गई होंगी, कचरा वगैरह भी निकलता है। हालाँकि ज़्यादा तो नहीं निकला होगा कचरा, पर एक किलो, सवा सवा किलो के करीब ही होगी। तो मैंने गाजर चढ़ा दी गैस के ऊपर। आप मेरे तरीके से हलवा अगर एक बार बना लेंगे ना तो बार बार बनाएँगे, ये मेरी गारंटी है। तो सबसे पहले हम गाजर को ना इस कुकर में डालकर, कुकर में ही बनाना आप हमेशा हलवा। कुकर सबसे भारी बेस का बर्तन होता है हमारे किचन में और इसमें ना हलवा वगैरह बहुत स्वाद बनता है। तो मैंने कुकर में घी डाला, गाजर डाली और इनको चार से पाँच मिनट मैंने हाई फ्लेम पर भूना। इससे क्या क्या होगा कि घी की खुशबू बहुत अच्छी हलवे में आएगी और टेस्ट तो बहुत इनहेंस होगा। प्लस आपकी गाजर का, के हलवे का रंग भी मेंटेन रहेगा अगर आप ऐसे भून कर बनाएँगे तो। तो चार से पाँच मिनट हाई फ्लेम पर भूनने के बाद मैंने डेढ़ लीटर इसमें दूध डाला है। फुल फैट क्रीम दूध है, हालाँकि मलाई तो ऊपर ही जम गई है। और ये देखिए यहाँ पर मैं डोसा भी बना रही हूँ। मैंने बीस तारीख को लंच में डोसा बनाया था फैमिली के लिए। अब रोटी सब्ज़ी बनाने की हिम्मत नहीं थी तो हस्बैंड ने बोला डोसे का बैटर बचा है तो प्लेन डोसे ही बना दो। तो मैं बस प्लेन डोसा बनाकर उनको दे रही थी। हलवा और डोसा साथ साथ बन रहा था। हम महिलाओं में ये क्वालिटी होती है कि हम एक साथ चार से पाँच काम इजीली हैंडल कर सकते हैं। वहीं पर किसी भी जेंट्स को आप ये कह दो कि चाय बना लो और साइड में दूध भी अगर गर्म हो रहा है तो हंड्रेड परसेंट या तो आपकी चाय निकालेंगे आपके घर के मेल या फिर आपके घर, आपका दूध निकलेगा। हंड्रेड परसेंट ये आप कभी भी नोटिस कर सकते हैं। वहीं पर जब हम लेडीज़ काम करती हैं तो दूध हो, चाय हो, कॉफ़ी हो, कुछ भी हो, चारों पाँचों चूल्हे जितने भी घर में हैं, सारे चूल्हों पर आराम से काम कर सकती है। साइड बाय साइड अगर वॉशिंग मशीन चल रहा है तो उसको भी ध्यान में रख सकती है। अगर आपके घर में कुछ और काम एडिशनल चल रहे हैं, उनको भी अच्छे से मेंटेन कर सकती है। ये भगवान ने लेडीज़ को बनाया ही ऐसा है। कई काम मल्टीटास्किंग बेसिकली एक महिला को कहा जा सकता है, इतनी होशियार होती हैं। तो मैं साथ साथ डोसा बना रही हूँ और हलवे पे भी ध्यान रख रही हूँ, सेंटर की गैस पे दूध रखा हुआ है और डोसे बहुत ही गजब के बने थे, बहुत ही शानदार। फुल रेसिपी मैंने कल डाली थी, बैटर कैसे बनाना है। मैंने कल इडली डोसे के बैटर की रेसिपी डाली, लेकिन फिर भी वीडियो के नीचे कमेंट आता है, दीदी इडली की रेसिपी दे दो। भाई रेसिपी तो शेयर करी थी कल, इंग्रेडिएंट्स भी दिए हैं मैंने कैसे कैसे बनाना है। बाय द वे जो हलवा है ना, इसको लगातार चलाने की ज़रूरत नहीं है आपको। मध्यम आंच पर आप इसे चलाते रहिए बीच बीच में, ओकेजनली चलाना है, लगातार नहीं चलाना है आपने। अब कुकर का फ़ायदा यही होता है कि कुकर ऊपर से बेस इसका जो है लंबा होता है।
कुकर जो है ब्रॉड भी है, प्लस इसकी हाइट अच्छी खासी है, जिस वजह से आपकी जो गाजर है वो बाहर नहीं निकलेगी। तो मैं बच्चों को दूध, ये जो डोसे हैं बना बना कर दे रही थी और ये देखिए धीरे धीरे जब मैं इसे चला रही हूँ तो ये दूध थोड़ा सूखना शुरू हो गया है। तो आपको इसे चलाना ज़रूर है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल रोक देंगे। ये देखिए पहले से कम हो गया है दूध। तो इस प्रकार से दूध में गाजर पकाने से क्या होगा ना कि आपके हलवे में ना मावे की ज़रूरत नहीं है। अब हलवे में मावा जब डालते हैं ना तो उसकी सेल्फ लाइफ कम हो जाती है। और डोसे देख सकते हैं कितने बढ़िया बन रहे एकदम बढ़िया। ये रेसिपी से आप डोसे बना लोगे ना जो मैंने कल शेयर करी थी, बाज़ार के डोसे खाने भूल जाओगे, मेरी गारंटी है। तो जी देखिए, देखते ही देखते हमारा हलवे में से दूध रिड्यूस होना शुरू हो गया है। बहुत ही बढ़िया तरीके का हलवा है ये। आप इस तरीके की चम्मच का इस्तेमाल करें हलवा बनाने के लिए सो that आपको आइडिया होगा कि हलवा किस टेक्सचर पे अब है। तो जब हलवे का दूध ऑलमोस्ट सूख जाए, थोड़ा सा ही बचे लाइक ट्वेंटी फाइव परसेंट, तब आप एक कटोरी भर के मलाई इसमें डाल दीजिए। तो हम इसमें बाज़ार की कोई चीज़ नहीं डालेंगे, घर की चीज़ों से हलवे को बनाएँगे और बहुत ही गजब का ये बनता है। तो मैंने एक कटोरी भर के मलाई ऑलमोस्ट 200 ग्राम मलाई मैंने इसमें डाली और अच्छे से मिक्स किया। मलाई डालने से मावे की कमी पूरी होगी, प्लस ये ख़राब नहीं होगा। अब अब मावा अगर आप डालती हैं हलवे में तो उसकी सेल्फ लाइफ कम हो जाती है। अगर आप घर का मावा डालती हैं तो फिर भी उसकी लाइफ बनी रहेगी, क्योंकि भाई वो घर में आपने बनाया है। लेकिन बाज़ार के मावे के साथ रिस्क बिल्कुल ना ले, क्योंकि वो पुराना होता है, फ्रेश मावा आपको बड़ी ही मुश्किल से मिलेगा। तो बस हलवा जो है हमारा मलाई वगैरह डालने के बाद इसका कलर भी काफ़ी अच्छा आ जाएगा और टेस्ट तो इसका चार गुना होगा ही। तो बस देखिए यहाँ पर ये दूध इसका रिड्यूस हो चुका था, मलाई डालने के बाद थोड़ा सा ढीला ये हुआ, लेकिन वापस से हमें अभी से ऐसे चेक करना है। जो पोनी मेरे हाथ में है, हम तो इसे पोनी बोलते हैं, आप कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं कि आप इस पोनी को क्या बोलते हैं जिससे मैं हलवा मिक्स कर रही हूँ। तो इसमें जो छेद छेद होते हैं उनसे इसे ऐसे प्रेस कीजिए और ये देखिए कि इसमें से दूध कितनी मात्रा में निकल रहा है। अगर आपको लग रहा है कि दूध अच्छी खासी मात्रा में है तो दूध को अच्छे से आपको पहले सुखाना है। जब लगे कि छेद में से दूध बहुत कम निकल रहा है तब आप इसमें डालिए चीनी, मीठा अपने स्वाद के हिसाब से। तो मैंने डेढ़ किलो के हिसाब से ना इसमें तकरीबन 200 से 250 ग्राम के करीब चीनी डाली है। उससे भी कमी डाला होगा मैंने, क्योंकि गाजर भी मीठी है ये काफ़ी, और जो चीनी है वो भी मेरी बढ़िया क्वालिटी की है तो कमी लगती है। तो मैंने रैंडम डाला है, मैंने कोई मेज़रमेंट नहीं लिया है, लेकिन आप अपने हिसाब से चीनी इसमें डालें। कई लोग ज़्यादा मीठा खाते हैं, कई लोग कम मीठा खाते हैं। और कलर देखिए कितना अच्छा हो गया इसका, कितना शानदार कलर आया है। तो जब आप चीनी डालकर इसे पकाएँगे ना तो कलर इसका और उभर के आएगा। अब लास्ट में तकरीबन आधा कटोरी मैंने इसमें डाला है शुद्ध घी। शुद्ध घी डालने के बाद अच्छे से मिक्स कीजिए और आपका हलवा ऑलमोस्ट बनकर तैयार है।
आप इसमें ड्राई फ्रूट्स वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें थोड़े से बादाम डाले हैं, हालाँकि मेरे बच्चे ड्राई फ्रूट्स नहीं खाते हैं तो मैं नहीं डालती हूँ, लेकिन फिर भी थोड़ा सा मैंने ड्राई फ्रूट्स एकदम फाइन चॉप करके डाला है ताकि बच्चे खा लें। और ये देखिए हलवे का कलर, टेक्सचर, ये जा रहा है हलवा भगवान जी का भोग लगने के लिए। रात में दस, साढ़े दस बज रहे होंगे इस टाइम पर जब मेरा हलवा तैयार हो गया था। ज़्यादा समय बिल्कुल नहीं लगा तो मैंने भगवान जी को भोग लगाया। और हलवा जो, जब भी मेरे घर में कुछ मीठा बनता है तो हम भोग ज़रूर लगाते हैं। ये नियम आप भी फॉलो कर सकते हैं। कहते हैं ऐसा करने से घर में बरकत आती है कि घर में कुछ भी आप बनाएं, कुछ भी, सबसे पहले भगवान जी का भोग लगाए। और now you can see the texture of halwa कितना शानदार बना है, कलर बहुत बढ़िया आया है और इतना टेस्टी बनता है ये कि आपको इसमें मावा डालने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, एक चीज़ मैं मेंशन करना चाहूँगी, अगर आपको ये लगता है कि आपके पास मावा नहीं है और आप इसमें मावे वाला टेस्ट लेना चाहते हैं तो आप फ्रेश पनीर बनाकर घर में इसमें ऊपर से थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं, तो आपको टेस्ट ऑलमोस्ट मावे वाला मिलेगा। या फिर आप थोड़ा सा ड्राई मिल्क पाउडर का मावा बनाकर इसमें ऐड कर सकते हैं। हलवे में घी है, दूध में पका है, काफ़ी हैवी वैसे ही हो जाता है, मावा डालकर और हैवी हो जाएगा। कुछ लोग रबड़ी वाला हलवा खाना पसंद करते हैं, कुछ लोग मावे वाला हलवा खाना पसंद करते हैं। जैसे भी आपकी इच्छा है आप उसके हिसाब से इसमें ऊपर से गार्निशिंग कर सकते हैं। खूब सारे ड्राई फ्रूट चाहिए तो वो भी डाल सकते हैं। वैसे बताऊं मैं आपको, सिंपल ही अच्छा लगता है। गाजर का अपना एक नेचुरल टेस्ट होता है, उसका हलवा बहुत शानदार लगता है। और हाँ, गाजर के हलवे में कभी भी इलायची का पाउडर मत डालिए, क्योंकि गाजर का अपना एक स्वाद होता है, गाजर के हलवे की अपनी एक ब्यूटी होती है। जब आप खाएंगे ना gajarkahalwa बनाकर, तब आपको समझ में आएगा कि कितना स्वाद लगता है बिना इलायची पाउडर के। I am sure हम सभी के घर में gajarkahalwa बनता है, कोई नई चीज़ नहीं है ये, और हर किसी के बनाने का तरीका अलग ही होता है, लेकिन आप एक बार मेरे तरीके से बता बनाना। बाय the way, यहाँ हो रहा है मेरी एनिवर्सरी का सेलिब्रेशन। मीतू के द्वारा भेजा गया है केक हम काट रहे हैं। हमने अपनी तरफ से कुछ भी नहीं किया था। दिन में सिंपल डोसा इडली बनाया और रात में हमने एक केक काटा। हमारा खुद का कोई प्लान नहीं था, ड्यू टू माई हेल्थ अच्छी नहीं थी बिल्कुल भी, थक जा रही हूँ मैं, थोड़ा सा भी काम करने में वीकनेस आ गया है काफ़ी। हालांकि दिखने में आपको पक्का लग रहा होगा कि वजन तो नेहा तेरा जरा सा भी नहीं गिरा है, बट इंटरनल वीकनेस नाम की भी कोई चीज़ होती है, वही मुझे हो गया है, बॉडी डिहाइड्रेट हो गई है। और अपनी एनिवर्सरी में मैं भर भर के ताली बजा रही हूँ। हस्बैंड मुझे हस्बैंड मुझे गांव में जैसे औरतें बोलते हैं दूध होना हो पूतो फलो, <laughs> ऐसे करके आशीर्वाद दे रहे हैं। मैं कहा हाँ हाँ अब यही बचा है। तो हम दोनों ने मिलकर मीतू के द्वारा भेजा गया ये बहुत ही टेस्टी सा केक काटा। मीतू ने हमारी एनिवर्सरी को बहुत ही स्पेशल बनाया। Thank you so much Meetu, means a lot to us. और मैं चाहती हूँ कि हम सभी की एनिवर्सरीज बर्थडे ऐसे ही आते रहें, भर भर के खुशियाँ बांटते रहें। सुख दुख जीवन में आते जाते रहते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप जो है कुछ ना करें। हमेशा आपको जो भी करना है करते रहिए। छोटे छोटे कामों में बहुत खुशियाँ मिल जाती है। ये छोटू सा केक काट कर हमें जो खुशी मिली है वो मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकती। मेरा टेस्ट जो है एकदम कड़वा टाइप है, लेकिन फिर भी मैंने केक खाया। केक बहुत अमेजिंग था। बच्चों ने देखे छोटे छोटे कप केक्स मेरे लिए बाज़ार से लाकर सरप्राइज़ रखा था कि मम्मा पापा से हम ये कटवाएंगे।
तो मीतू ने जो केक भेजा है उसका तो कहना ही क्या, और हस्बैंड ने मुझे दिया है ये किटकैट वाला चॉकलेट। और जैसे कि सभी को पता है कि मैं अभी बीमार हूँ तो मैं जूस पे चल रही हूँ, मेरी डाइट जो है जूस वाली है। तो ये जूस के पैकेट कुछ बच्चों ने एज ए गिफ्ट मुझे ला के दिए, क्योंकि मैं सिर्फ अनार वाला जूस पीती हूँ और किटकैट मेरी ऑल टाइम फेवरेट चॉकलेट है, तो हस्बैंड ने मुझे ये दिया। और यही थे मेरे आज इस साल के गिफ्ट्स जो मुझे मेरी फैमिली ने दिए हैं। फैमिली से बढ़कर कुछ नहीं है, जो भी कुछ इश्यूज़ ससुराल में मायके में चलते रहते हैं उनको साइड में रखकर मैंने अपना दिन इंजॉय किया। कोई बात नहीं, अगर मुझे ससुराल वालों ने इस बार विश नहीं किया कोई बात नहीं, चलेगा। आप लोग बहुत थे जिन्होंने मुझे विश किया, बहुत है और रहोगे हमेशा मेरे लिए। Thank you guys, thank you.